अस्सलाम वालेकुम, Siraj Lifestyle में आज हम बनाने जा रहे हैं namak pare, जो कि हलवाई से भी ज़्यादा अच्छे और टेस्टी और क्रिस्पी और क्रंची तीनों चारों इसके अंदर आपको क्वालिटी मिलेंगी। देखिए कितना क्रंची बना है और मज़े में भी बहुत ज़्यादा अच्छा है, तो इसलिए वीडियो को स्किप ना करते हुए साथ साथ रहिए। देखते हैं कि ये क्रंची और crispy namak pare बनकर किस तरह से रेडी होते हैं। हमने देखिए दो शेप में बनाया है, एक इस शेप में बनाया है और एक चौकोर बनाया है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो हलवाई जैसे crispy namak pare बनाने के लिए हमने 300 ग्राम मैदा ले लिया है। मैदे के अंदर हम लेंगे हाफ़ टी स्पून अजवाइन और अजवाइन को अच्छे से क्रश करके डालेंगे ताकि इसका अच्छा सा फ्लेवर इसके अंदर आ जाए। हमने इसके अंदर अजवाइन डाल दिया है और एक टीस्पून इसके अंदर, हाफ़ टी स्पून हम इसके अंदर लेंगे नमक। नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें, लेकिन हाफ़ टी स्पून इनफ होता है। और इसके अंदर हम रिफाइंड ऑयल या घी, आपको जो बेहतर लगे वो डाल दें। हम इसके अंदर रिफाइंड ऑयल डाल रहे हैं। फ़िलहाल अभी हमने टू टेबल स्पून डाला है और इसको हम एक बार मिलाएंगे। मिलाकर फिर इसको देखते हैं कि और ज़रूरत पड़ने वाली है कि नहीं है। देखिए हमने इसके अंदर तीन टी टेबल स्पून ही ऑयल डाला था और देखिए ये परफेक्ट है। इसके अंदर अब हमें कोई भी खस्ता डालने की ज़रूरत नहीं। जब आप इसके अंदर घी या रिफाइंड ऑयल डालेंगे तो ये बहुत क्रिस्पी और बहुत क्रंची बनकर तैयार होगा। और इसका तरीका ये है कि आप जब डो को इस तरह से आपस में जब दबाएंगे तो ये एक अच्छा सा साथ में मिल जाएगा। तो आप समझ लें कि अब इसके अंदर हमें कुछ भी अलग से डालने की ज़रूरत नहीं। चलिए अब हम इसको एक अच्छा सा डो तैयार करते हैं और डो ना ज़्यादा लूज़ होगा ना ज़्यादा टाइट होगा, थोड़ा थोड़ा सा पानी डालते जाएंगे और इसका एक हम अच्छा सा डो तैयार करते हैं। देखिए इस तरह से हमने डो को तैयार कर लिया है और ये बिल्कुल परफेक्ट डो तैयार हुआ है। इसके ऊपर हम इसको रखने से पहले इसके अंदर लगा देंगे हाफ़ टी स्पून ऑयल। तो हमने तकरीबन हाफ़ टी स्पून इसके ऊपर ऑयल डाल दिया है। ऑयल को ऑयल को अच्छा सा इसके ऊपर लगाने के बाद में बंद करके तकरीबन पाँच से दस मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए इसको छोड़ देंगे। फिर देखते हैं कि ये हमें क्रिस्पी और क्रंची namak pare कैसे बनकर तैयार होते हैं, जिसको आप हफ्तों और महीनों तक की रख कर खा सकते हैं। देखें दस मिनट हो गए। दस मिनट बाद हम इसके छोटे छोटे से पेड़े काटेंगे। तकरीबन इसके अंदर हमारे तीन पेड़े तैयार होंगे। तो इन पेड़ों को अच्छा सा हम मिला लेंगे। मिलाने के बाद में इसको फिर हम बेलना शुरू करेंगे। देखिए तीनों लोइयां हमने बेल दी हैं, इसके बाद लोइयां बना ली हैं। अब इसको हम बेलेंगे। बेलने के लिए हल्का सा तेल लेंगे, इसके ऊपर लगा लेंगे और बेलन के ऊपर भी अपने हल्का सी ऑयलिंग कर लेंगे ताकि ये अच्छा सा बेल जाए। और इसको बेलना बहुत ही ज़्यादा आसान है, कुछ भी मुश्किल नहीं है। इस तरह से हमें इसको बेल लेना है। इस देखिए इस तरह से हमें इसको आसानी से बेलना है रोटी की तरह। और हम आपको बताएंगे कि इसकी सरफेस कितनी होनी चाहिए कि हमारे namak pare अच्छे से तैयार हों, क्रंची और क्रिस्पी। देखिए ये हमारी रोटी की तरह बेल गई है।
ये देखिए हमने इसको बेल कर रेडी कर लिया और इतना मोटा होना चाहिए, देख लें आप। इसके बाद में हम इसकी namakpare की शेप काटेंगे। namakpare का शेप काटना बहुत ज़्यादा आसान है। इस तरह से आपको अगर पतले चाहिए तो आप पतली लाइन खींच लें, मोटे चाहिए तो मोटी लाइन खींच लें। फ़िलहाल हमें पतले चाहिए और पतली लाइन खींच लेंगे और देखते हैं। देखिए इस तरह से हमने इसको कट कर लिए। अब हम इनको क्रॉस कट कर लेंगे ताकि ये namakpare की शेप में आ जाए। इस तरह से हमें इसको क्रॉस कट कर लेना है। ये देखिए बिल्कुल namakpare की शेप में ये आ गया इस तरह से। गुड। मीडियम लो फ्लेम पर जो है पैन चढ़ा दिया था, तेल अच्छा सा मीडियम लो फ्लेम पर गर्म हो गया है। तेल ज़्यादा गर्म ना हो क्योंकि लो फ्लेम पर ही इसको फ्राई करना है हमें। और देखिए हमने आपसे क्या कहा था, जिस तरह से ये खुद ब खुद अलग हो जाएंगे तो थोड़े थोड़े करके हम इसके अंदर namakpare डालेंगे और होने देंगे। लो फ्लेम पर तकरीबन पाँच से छः मिनट लगेगा इसको धीरे धीरे होने में। चलिए मिलते हैं फिर। देखिए मीडियम फ्लेम पर तकरीबन छः से सात मिनट हो गए थे हमें और देखिए कितना अच्छा सा कलर आया है और नमक पारों का हमारा एक बैच बनकर रेडी हो गया। इसको निकाल कर अलग करते हैं। और अभी से आप देखिए कितने क्रिस्पी हैं, जो कि अभी गर्म है। जब ये ठंडे होंगे तो इंशाअल्लाह ताला और क्रिस्पी होंगे। इसी तरह से हम अपने पूरे बैच को रेडी कर लेते हैं। देखिए कितना शानदार सा कलर आया है, बिल्कुल बाज़ार से भी अच्छा कलर आया है और फ्रेश है और मज़ेदार तो जाहिर सी बात है होगा ही होगा। अब हम देखिए अपनी दूसरी बैच डाल रहे हैं, इसको भी डाल देते हैं और डालने के बाद में इसको भी मीडियम फ्लेम पर पाँच से छः मिनट लगेंगे, इसको भी हो जाने देते हैं। फिर ये देखिए हमारी तीसरी और फाइनल बैच भी रेडी हो गई है। कलर हल्का सा कम गोल्डन हुआ रहे तभी आप इसको निकाल लें, क्योंकि निकालने के बाद भी ये अपना कलर चेंज करता है। तो अब हम इसको निकालना शुरू करेंगे और आप इसको बनाकर रख सकते हैं एयरटाइट डिब्बे में ठंडा होने के बाद में, ताकि कोई मेहमान आए आप उनके सामने भी सर्व कर सकते हैं, बच्चों की छोटी मोटी भूख में भी इसको दे सकते हैं और शाम को चाय के साथ में भी आप इसको खा सकते हैं। बहुत ही मज़ा और मज़ा आएगा, क्रिस्पी होता है, क्रंची होता है। और अगर आपको मेरी ये namakpara banane ki recipe अच्छी लगी हो तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि आप जाते जाते अच्छे अच्छे से Comments कर दें, लाइक कर दें, शेयर कर दें और जो हमारे नए व्यूवर्स वीडियो को वॉच कर रहे हैं तो वो प्लीज़ Subscribe करते हैं। इसी तरह से आपके साथ हम अच्छी से अच्छी recipe के साथ मिलते रहेंगे। तब तक आप अपना और अपनों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।